नमस्कार पंचेति राइश में आपका सौगत है और मैं हूं कमल सिंह बात करेंगे मध्यप्रदेश की मध्यप्रदेश में चुनाओ है और दोनों पार्टियां जो दोनों बड़ी पार्टियां है बीजेपी और कॉंग्रेस अपनी पूरी ताकत जो है जोब के रखे हैं इस दोनों के लिए चुनाओ जीतना जरूरी हो जाता है एक के लिए चुनाओ जीतना जरूरी इसलिए है जो सत्ता में है और 2019 का चुनाओ नजदीक में है तो सक्ति प्रदरसन की बात हो जाती ही बीजेपी के लिए वहीं कॉंग्रेस के लिए वनवास खतम करने की बात होगी प्रदेश की सत्ता से बाहर है कॉंग्रेस दूनों पार्टियां एक दूसरे के उपर आरोप प्रत्यारोप जो हैं वो कर रही हैं चुनावी महाल में आम होता है पार्टियां एक दूसरे के उपर आरोप लगाती हैं और चुनाव में ऐसा देखनों को मिल जाता है लेकिन इसी दिगबिजय सिंग ने एक tweet किया एक pull का और कहा उसमें एपने tweet में लिखा दिगबिजय सिंग ने यह सुबास नगर railway फातक भोपाल पर बन रहा है railway ओबर बीच पर एक pull जिस पर आ रही है दरार slash crack इसकी गुडवत्ता पर सवाल उठाती है अभी तो pull बना भी नहीं एक भाजपानेता के मार्क दर्शन में निर्मार कारे हो रहा है फिर यह सब क्यों और कैसे वारांसी की दुरघटना यहां भी न हो जाए यह tweet करने के बाद दुगबिजय सिंग जो है एक फोटो सेयर करते हैं और फोटो में उन्होंने यह सारी चीजे लिखी जिसके बाद वो सोसल मीडिया पे ट्रोल होना सुरू हो गया दरासल यह पूरा मामला जो है 2016 से सुरू होता है 2016 में एक पाकिस्तानी पत्रकार ने इस फोटो को सेयर किया था और उसने कहा था कि यह कराची का पुल है जो एक साल से कारेरत है लेकिन अभी तक बना नहीं और उसी फोटो को दि अंदाज में दिया उन्होंने अपने ट्वीटर हैंडल पर लिखा पता नहीं इसमें ऐसा क्यों लगा कि मद्य प्रदेश में आज भी उनके जैसी धादनिया होती है यह वह है जो जमीन पर छोड़िये अपने ट्वीटर हैंडल पर भी यह सही धंग से पुल नहीं बना पा को हम सोचल मेडिया और फेस्बूक की यूट्व के जरी आप तक पहुंचाते रहते हैं हमारा वीडियो कर आफ देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार